तो गाइस आपने टार्च देखा होगा। टार्च का जो ये सेल होता है, एवरेडी, निप्पो, जो भी हम लोग यूज़ करते हैं सेल, इसमें जो ये वाला टर्मिनल होता है इसे हम लोग कहते हैं पॉजिटिव, और जो पीछे वाला टर्मिनल होता है उसे क्या कहते हैं हम लोग, निगेटिव कहते हैं। तो ये हो गया आपका प्लस, पॉजिटिव एंड हो गया और ये निगेटिव एंड हो गया। अगर इसको सिम्बल की तरह रिप्रेजेंट किया जाए तो पॉजिटिव वाला टर्मिनल बड़ा दिखाते हैं और निगेटिव वाला छोटा दिखाते हैं। तो इस तरह से सिंबल के फॉर्म में एक्सप्रेस किया जाए। खैर, पहले फैक्ट पे आते हैं जो हम लोग अपनी रियल लाइफ में जानते हैं। हम लोग जानते हैं कि जब भी हमें यहाँ पे बटन दे रखी है और इस बटन को हम लोग क्या करते हैं, प्रेस करके आगे की तरफ स्लाइड कर देते हैं, तो ये बल्ब क्या करने लगता है, ग्लो करने लगता है और हमें सफिशिएंट जो प्रकाश है या रोशनी है, है ना, लाइट हमें मिलने लगती है। लेकिन आप अगर ये कभी इसके साथ एक्सपेरिमेंट किए हो कि अगर इस बल्ब को हम लोग क्या कर लें, सॉरी, इस जो एवरेडी सेल है, किसी एक सेल को अगर आप क्या कर देते हो, टर्न कर देते हो, है ना, पीछे की तरफ टर्न कर देते हो, क्या होगा, अब ये बल्ब रोशनी नहीं देगा। ऐसा क्यों हुआ? इसलिए हुआ क्योंकि जो पहला वाला सेल था उसका जो पॉजिटिव टर्मिनल है और दूसरे वाले का जो पॉजिटिव निगेटिव टर्मिनल है वो क्लैश करने लगे, निगेटिव निगेटिव हो गया और पॉजिटिव पॉजिटिव हो गया, ये आपस में इफेक्ट को कैंसिल कर दिए। That means अब जो नेट ईएमएफ है या नेट वोल्टेज है वो ज़ीरो हो गया। खैर, ये तो फैक्ट था गाइस। अब हम लोग देखते हैं, अगर इस क्वेश्चन को रिफ़र करें तो कहीं ना कहीं इस एक्सपीरियंस से आपका ये क्वेश्चन काफ़ी आसान होने वाला है। जैसे अगर हम लोग पहले कॉम्बिनेशन वाले के ईएमएफ को we one कह दें, वोल्टेज को we one कह दें, और जो दूसरा वाला कॉम्बिनेशन है इसको हम we to कह दें, तीसरा वाला जो कॉम्बिनेशन है we three कह दें और we four कह दें। तो गाइस जो इसमें पहले वाले कॉम्बिनेशन में दे रखा है minus plus minus plus minus plus minus plus, that means जो अगर ये बैटरी डेढ़ वोल्ट, डेढ़ वोल्ट की हम लोग मान लें, 1.5 वोल्ट की मान लें, तो ये सारा का सारा एड ऑन हो जाएगा। That means we one जो हो जाएगा वो 6 वोल्ट प्रोड्यूस होने वाला है। लेकिन जो सेकेंड केस है, सेकेंड केस में आप ये देखो, जो ये वाला सेल है प्लस माइनस है और जबकि ये है प्लस माइनस, ये आपस में ये दोनों सेल कैंसिल कर देंगे, मतलब ये कॉम्बिनेशन ज़ीरो प्रोड्यूस करेगा। इसका मतलब जो पूरा कॉम्बिनेशन है वो इन दो कॉम्बिनेशन के बेसिस पे चलेगा, डेढ़ वोल्ट ये और सीरीज कंबाइंड है डेढ़ वोल्ट इसके। तो टोटल we to जो हो गया आपका थ्री वोल्ट आने वाला है। We three पे गाइस देखते हैं तो we three में अगर आप सेल ध्यान दो तो जो इसका पॉजिटिव इसका पॉजिटिव, ये क्या हो रहा है, ये सेम, ये कैंसिल कर रहे हैं एक दूसरे को, that means ये भी कैंसिल कर लिए। और यहाँ भी डेढ़ वोल्ट, डेढ़ प्लस डेढ़ कितना, मतलब one point five plus one point five, three volt आने वाला है। अब गाइस लास्ट वाला ऑप्शन देखते हैं, इसमें कितना आएगा। तो यहाँ पे निगेटिव और निगेटिव कैंसिल कर दिए, मतलब ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए, ठीक है। अच्छा ये तो पहले तो चार आपके निगेटिव टर्मिनल है और तीन पॉजिटिव टर्मिनल है, मतलब इसका रिप्रेजेंटेशन ही गलत है, तो हम इसकी बात ही नहीं करेंगे, we four की बात करी ही नहीं जा सकती है। लेकिन गाइस क्या हमें आंसर तो मिल चुका है। आंसर क्या है, मैक्सिमम किस में प्रोड्यूस रहा है, फर्स्ट वाले कॉम्बिनेशन में। तो आइए आंसर, किस आंसर को ऑप्ट करोगे आप, A option is correct. A option बताता है कि इसमें आपको मैक्सिमम पोटेंशियल डिफरेंस ऑब्टेन हो रहा है। Thank you guys.